आप देख रहे हैं श्वराज इस प्रिस मैं हूँ आपके सब दुश्या और सबसे पहले खबर आपको बता रहे है रायपूर से जहां बड़ी खबर मिल रहे है रायपूर से मुख्यमंत्री निवास पर जन चौपाल आज होगी जह बुला काता जोगी मुख्यमंत्री निवास में जन चौपाल आज लगेगी मुख्यमंत्री के घर के दर्वासे आंगो तुकों के लिए खुले रहेंगे जन चौपाल में मुख्यमंत्री जन समस्याओं, सुझाबों, जन हितकारी गुजिनाओं के फीड़बैक से अफगत होंगे आम जनों और संस्थानों के प्रतेनिध्यों से मुलाकात होगी जन चौपाल का आज जन सुभह 11 बजे से शुरू होगा जन चौपाल आज रहेगी 36 गड़ में बुपेश बगेल मुख्यमंत्री बुपेश बगेल के रहने वाले हैं क्या आज मुख्यमंत्री बुपेश बगेल के रहने वाली है पूरे दिन भरो आज मुख्यमंत्री निवास पर रहेंगे क्योंकि आज जन चौपाल का आज सुभग 11 बजे से जो जन चौपाल है वो सुनू होगा लगबग एक बजे तक इसके लिए पंजियन होगा उसके बाद लगतार मुख्यमंत्री आम लोगों से मुलकात करेंगे अगर पूरे जन चौपाल की बात की जाए तो इसको एक भेट कारेकरम भी का भी नाम दिया गया है यह तिसरा जन चौपाल है दो जन चौपाल किसी कारणवस नहीं हो पाया था हर बुद्वार को यह जन चौपाल का मुख्यमंत्री निवाज में होता है हमने अगले पिछले जन चौपाल में देखने के मिला था कि काफी लंबी-लंबी जो लाइने हैं लोगों की वह मुख्यमंत्री निवाज के बहाद लगे होई थी अपनी समस्याओं को लेकर चाहे वो निजी समस्याओं हो चाहे समुझमी समस्याओं या संसा जो इभिन नेंजी और संसा है वो अपनी समस्या लेकर मुख्यमंत्री भुपेज बगिल के पास पोचते हैं और मुख्यमंत्री भुपेज बगिल उनके तमान जो आविदन है उसको धर पुरोग सुनते हैं और पुरन कई शीचों का निराकरण करने के भी निर्देश वो देते हैं तो अगर देखा जाए करने का उद्देश सही था कि जो समस्या लोगों की हैं जो प्राफ्टिक इस्तर पर उनकी समस्याओं कर नहीं हो पाता तो ऐसी समस्याओं का खुद मुख्यमंत्री भुपेज बगिल निर्देश कर रहे हैं और आज आज भी अगर पूरे कारीकरम की बात की जाए तो उमिज से वहाँ पर पहुचते हैं और यह उनकी कोशिस रहती है कि जो उनकी समस्याओं है वो कम सिकम पुरी हो तो धैलपुर अप मुख्यमंत्री उनकी बातों को सुनते हैं और कई जो समस्याओं उनका तुरन निर्देश करने के भी निर्देश वहाँ पर वो देते हैं पार देखें वुक्षम्तरी बुपेश बखिर के बात की जाए तो सबसे पहले वो तो ग्यार बजे से जन्छपाल कारेकरम में सीम हॉस में बैठेंगे और लगबग जो पूरा कारेकरम है वो करीबद चार से पांच बजे तक चलेगा तो कि पूरा जो पंजियन का कारेकरम है उसके बार भी लगतार मुक्यमंतरी आहम लोगों से और जो इभिन, इंजियो और संसा के लोग है उनसे मिलेंगे तो पूरा उनके कारेकरम की बात की जाए तो जो हमारे पास उनका कारेकरम आया है वो सिर्फ सीम हॉस का है जिन भर वो सीम हॉस में रहकर लोगों की करें तो बापस राएंगे आप बने रही है हमारे साथ और इससे बीज आए